हेलो फ्रेंज दिस इस मिगार के और आप देख रहे हैं श्रेश्ट भारत आलिया भट के पास इस साल कई प्रोजेक्स हैं अब उनके प्रोजेक्ट में एक और बड़ा नाम शामिल हो चुका है पिछले कुछ दिनों से आलिया को लेकर चल रही स्पाई यूनिवर्स की चर्चा पर अब मोहर लग गई है ये मोहर और किसी ने नहीं बलकि ये अश्राज फिल्म्स के सीई ओ अक्षे विधानी ने लगाई है जी हाँ YRF के स्पाई यूनिवर्स में कटरीना कैफ और दिपिका पादुकोन तो पहले से ही है और अब आलिया भट की भी एंट्री हो ही गई अब वो YRF की स्पाई यूनिवर्स से फिल्म का हिस्सा बनने जा रही है उनके साथ शर्बरी का नाम भी कनफर्म हो गया है और साथ ही शूटिंग कब शूटि होगी इस पर भी बड़ा अपडेट सामने आया है जी यह अपडेट यश्राज फिल्म के सीई ओ अक्षे विधानी ने ही दी है दरसल अक्षे विधानी से स्पाई यूनिवर्स को लेकर कोई भी एक बड़ा खुलासा करने के लिए कहा गया तो उन्होंने आलिया की खबर से सब को चौका दिया अक्षे विधानी ने इंडस्री का इतना बड़ा सीक्रेट शेयर किया कि फैंस तो खुशी से जूम उठे आपको पता दे आलिया भट तो स्पाई यूनिवर्स फिल्म में नजर आएंगी जिसकी शूटिंग इस साल के एंड में शुडू होगी बात अगर Y.R.F. स्पाई यूनिवर्स की सभी फिल्मों की करे तो सबसे पहले सलमान खार की साल 2012 में आई फिल्म एक था टाइगर के साथ इसकी शिरुवात होई थी इसके बाद साल 2017 में टाइगर जिन्दा है और वार साल 2019 में आई जिसमें रितिक रोशन और टाइगर शुराफ थे और अब आलिया की भी इसमें ग्रैंड एंट्री हो गई वैल, that's not a good news, it's a great news बाकी आर से ही latest news से updated रहने के लिए सब्सक्राइब करें श्रेश्ट भारत को